हेलो दोस्तों, welcome to Toppers Village. दोस्तों, क्लास टेन मैथमेटिक्स और क्लास इलेवन मैथमेटिक्स के बाद में फाइनली अब हम स्टार्ट करेंगे क्लास ट्वेल्व मैथमेटिक्स का कोर्स। तो इसके अंदर हम सबसे पहले रिड्यूस्ड सिलेबस देखेंगे, उसके बाद में डिलीटेड सिलेबस देख लेंगे। जैसे ही रिड्यूस्ड हम ख़त्म करेंगे उसके जस्ट बाद में जितना भी अपना बच गया जो इस बार डिलीट कर दिया कोरोना के चक्कर में, वो हम ख़त्म कर लेंगे। ठीक है, तो अगर आप उसके बाद में देख रहे हो तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि कब हमने रिड्यूस्ड किया और कब हमने डिलीटेड किया। अगर आप प्लेलिस्ट के अकॉर्डिंग देखोगे ना तो आपको सब कुछ हर मतलब एकदम बढ़िया सीक्वेंस में मिलेगा, जैसे कि बुक के अंदर है। क्लास नोट्स आपको मिलेंगे Toppers Village डॉट कॉम पर। अभी मैंने वहाँ पर पेज तो बना दिया, लेकिन वहाँ पर डाउनलोड का बटन काम नहीं करेगा, क्योंकि अभी कुछ हुआ ही नहीं ना यार, कोई मतलब हमने कोर, कोई कोर्स किया ही नहीं है, कोई कुछ कोई चीज़ लिखी नहीं है मैंने, तो पीडीएफ कहाँ से बनेगी उसकी। ठीक है, तो आपको धीरे धीरे जैसे जैसे हम one by one chapters complete करते जाएंगे, वैसे वैसे आपको वहाँ पर ये जो डाउन डाउनलोड का बटन है वो आपको काम करता दिखेगा। ठीक है, तो Toppers Village डॉट कॉम ये याद रखना, डॉट कॉम। उसके बाद में कई स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि सर हिंदी मीडियम में भी पढ़ाओ ना, तो वैसे तो मैं हिंदी में ही बोलता हूँ जनरली, इंग्लिश मीडियम की तो बुक होती है। तो आ, वैसे भी आप एक चीज़ मान के चलो कि मैथमेटिक्स के अंदर लैंग्वेज उतना मैटर नहीं करती, क्योंकि मैथमेटिक्स अपने आप में एक लैंग्वेज है जो कि हमें हायर चीज़ें समझने में मदद करती है। तो मैथमेटिक्स में लैंग्वेज मैटर नहीं करती, लेकिन फिर भी कुछ टर्म्स होती है तो वो उनका मैं हिंदी अनुवाद लिखता हुआ चलूँगा, क्योंकि मैं खुद हिंदी का स्टूडेंट रह चुका हूँ, तो मैं सहज हूँ ना, मैं दोनों मीडियम में पढ़ाने में बहुत आसानी से दोनों मीडियम्स को पढ़ा सकता हूँ। तो हिंदी मीडियम के जो बच्चे हैं उनको भी फ़ायदा होगा इस कोर्स से, तो आप बिल्कुल फॉलो कर सकते हो। हिंदी मीडियम वाले बच्चों को भी मैं बहुत अच्छे से समझा दूंगा, और इंग्लिश मीडियम में तो हम देख ही रहे हो कि क्लास इलेवन और क्लास टेन में समझ चुक-, समझ चुके हैं। उसके बाद में सीबीएसई बोर्ड के अलावा जो अदर स्टेट बोर्ड्स हैं, जैसे Rajasthan board, MP board, UP board, Maharashtra board, उनके भी स्टूडेंट्स के कमेंट भी आते रहते थे कि सर राजस्थान बोर्ड का भी पढ़ाइए ना, यूपी बोर्ड, यूपी बोर्ड का भी पढ़ाइए ना, हरियाणा बोर्ड का भी पढ़ाइए ना। तो मैंने देखा कि यार ऐसे एक टाइम में तो मैं सारे बोर्ड्स ऑब्वियसली नहीं पढ़ा सकता, कोई भी नहीं पढ़ा सकता। ठीक है, तो हम मेनली सीबीएसई के अकॉर्डिंग चलेंगे, लेकिन स्टेट बोर्ड्स के जो बच्चे हैं वो भी ये वीडियोस देख सकते हैं। कैसे? उनके लिए मैंने एक काम किया है, एक प्लेलिस्ट बनाई है अलग से, उसका नाम रखा, रखा मैंने all concepts class twelve maths, मतलब क्लास ट्वेल्व मैथमेटिक्स के सारे कंसेप्ट्स की एक प्लेलिस्ट बना रखी है। ये है जो आपको अभी स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, ये है क्लास इलेवन के लिए मैंने ऐसे बनाई थी। ऐसे ही क्लास ट्वेल्व की भी बनाऊंगा, उसमें कंसेप्ट्स होंगे, ओनली कंसेप्ट्स। उसमें किसी भी बोर्ड का बच्चा हो, किसी भी मीडियम का बच्चा हो, वो जाके देख सकता है। जैसे इंटीग्रेशन है, कैसे होता है इंटीग्रेशन, सब्सटीट्यूशन से इंटीग्रेशन कैसे होता है, ठीक है, मतलब प्रतिस्थापन से कैसे होता है, या फिर मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स का इन्वर्स कैसे लेते हैं, ये सारी चीज़ें इस प्लेलिस्ट से सीख सकते हैं। क्वेश्चन की प्रैक्टिस ऑब्वियसली उनको अपनी बुक से करनी पड़ेगी।
उसके बाद में कई स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि जेई मेन और जेई एडवांस की भी किया जाए। तो देखो जेई मेंस तो ऐसे है कि हम जो अगर हम NCERT करेंगे तो काफ़ी हद तक अपना जेई मेंस का सिलेबस कवर हो जाएगा। उसके बाद में हमें क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, कुछ एक दो कुछ मतलब एक्स्ट्रा चीज़ें हमें और देखनी पड़ेगी। लेकिन जो जेई एडवांस है उसके लिए तो हमें ये जो अपना NCERT है सफिशिएंट नहीं है, इसके लिए तो हमें हर टॉपिक में हर चैप्टर में कुछ ना कुछ एडवांस पढ़ना पड़ेगा। तो अब ये कैसे कवर करेंगे, उसके लिए मैंने ऑलरेडी जब चैनल स्टार्ट किया था तब मैंने कुछ वीडियोस बनाए थे जो जेई मेन और एडवांस के लिए थे, कंसेप्ट्स एंड ट्रिक्स। तो वही प्लेलिस्ट को अब हम क्लास ट्वेल्व का जो मैथ्स का सिलेबस होगा उसके बाद में उसको और कंटिन्यू करेंगे। लेकिन ये एडवांस वाली चीज़ें कब समझ में आएगी, जब आप बेसिक समझ लेते हो। तो अभी जो हम कोर्स करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्व मैथमेटिक्स का, इसमें सब कुछ NCERT से लेके हम कवर करेंगे, जीरो लेवल से कवर करेंगे। तो ये जो कोर्स है ये तो आपको देखना ही देखना है। उसके बाद में इस प्लेलिस्ट पे नज़र बनाए रखना, इसके अंदर मैं कई वीडियोस एडवांस के, जेई एडवांस के अकॉर्डिंग डालता रहूँगा। दोस्तों कई स्टूडेंट्स का कमेंट आया, जैसे कि आ, मैं देखता रहता हूँ, तो उन्होंने बोला कि सर एनडीए, नेवी और एयरफोर्स ऐसा कुछ पढ़ाइए कि इनमें भी काम में आ जाए। तो इनका जब मैंने एग्ज़ाम पैटर्न देखा तो इनके अंदर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं और काफ़ी बेसिक जो लॉजिकल क्वेश्चन होते हैं ना, बेसिक से बने हुए, उनसे मिलकर मतलब उनके क्वेश्चंस बनते हैं। तो इनके अंदर एक चीज़ बताऊं तो बेसिक अगर जिस बच्चे का कवर है ना वो ईजिली इनको कर सकते हैं। प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते तो थोड़ी टाइम की भी कमी रहती है, हमें कम कम टाइम में ज़्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होते हैं। तो कुछ ट्रिक्स इनमें ज़रूरत पड़ती है, कुछ शॉर्टकट्स की ज़रूरत पड़ती है, तो उसके लिए मैंने अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है ट्रिक्स एंड टिप्स की सुपर सीरीज़ के नाम से। तो इस पर भी आप नज़र बनाए रखना। इसके अंदर मैं टाइम टू टाइम जैसे अपना क्ला, क्लास ट्वेल्व का सिलेबस खत्म होगा, मैं पर्टिकुलरली एनडीए, नेवी और एयरफोर्स को टारगेट करके इसमें वीडियोज़ डालता रहूँगा। लेकिन ये ट्रिक्स और शॉर्टकट्स भी कब काम करेंगे, जब आपको क्लास ट्वेल्व का बेसिक्स पता होगा। तो उसके लिए मैं कह रहा हूँ कि आप फिर से जो ये ऑल कंसेप्ट्स की जो सीरीज़ है इसको ज़रूर देखना, इस प्लेलिस्ट को ज़रूर देखते रहना। फिर इस बार हम क्या करेंगे, जो सीबीएसई है उसकी NCERT के सारे क्वेश्चंस तो मैं आपको बताऊंगा ही बताऊंगा, सारे नहीं, इस बार जो अच्छे क्वेश्चंस है वो बताऊंगा। मतलब ऐसा समझ लो कि बहुत आसान क्वेश्चन छोड़ दो, जो आसान से थोड़े से अच्छे क्वेश्चन है और जो टफ क्वेश्चन है वो मैं सारे कवर कराऊंगा, साथ ही साथ सारे कंसेप्ट्स कवर करवाऊंगा। इवन जैसे सीबीएसई के अंदर, सीबीएसई के अंदर एक टॉपिक डिलीट किया था रिसेंटली, बाइनरी ऑपरेशंस, वो भी मैं आपको कवर कराऊंगा क्योंकि कुछ स्टेट्स के अंदर वो टॉपिक है अभी भी, ठीक है। तो कंसेप्ट आपको क्लास ट्वेल्व के पूरे इंडिया में जितने भी बोर्ड है ना उनके सारे मिल जाएंगे लगभग लगभग। ऐसे समझ लो नाइन्टी परसेंट जो सिलेबस है वो बोर्ड्स का, सभी बोर्ड्स का और सीबीएसई का, मतलब नाइन्टी परसेंट सिलेबस कॉमन है। तो हम सारे कंसेप्ट्स में कवर कराते हुए चलूँगा, उसके साथ आप मतलब सभी बोर्ड्स को उससे फ़ायदा होगा।
उसके बाद में हम कैसे कैसे करेंगे, सिलेबस का सीक्वेंस क्या होगा, तो सबसे पहले हम मैट्रिसेस करेंगे, फिर डिटर्मिनेंट करेंगे। उसके बाद में relation function, inverse trigonometry function, continuity and differentiability, applications of derivatives, integrals, application of integrals, फिर differential equations, vector algebra, three dimensional geometry, linear programming, then finally probability. ऐसा क्यों करेंगे? क्योंकि देखो मैट्रिसेस और जो डिटर्मिनेंट है वो एक टाइप के एल्जेब्रा के टॉपिक्स है। फिर रिलेशन फंक्शन इस तीसरे से स्टार्ट हो जाओ और यहाँ पे नौवे तक, डिफरेंशियल इक्वेशंस यहाँ तक ये सारे कैलकुलस के हैं। तो इनके अंदर अगर हम रिलेशन फंक्शन स्टार्ट कर देते हैं तो फिर कैलकुलस ये एकदम बेसिक हो गया। फिर उसके बाद में इसी से चीज़ें निकल के अगले चैप्टर में आएंगी, इसी से अगले चैप्टर में, उसी से अगले चैप्टर में। तो फिर डिफरेंशिएशन खत्म होने के बाद में इंटीग्रेशन आएगा और इंटीग्रेशन यहाँ से स्टार्ट हो गए, इंटीग्रल्स चैप्टर से स्टार्ट हो गए, एप्लीकेशन, देन उसके बाद में डिफरेंशियल इक्वेशंस तक इंटीग्रेशन काम आएगा। तो हम ये सीक्वेंस तोड़ ही नहीं सकते। और उसके बाद में फाइनली ये अब अलग-अलग टाइप के टॉपिक्स हो गए, वेक्टर अलजेब्रा और थ्री डी एक टाइप के हो गए, लास्ट में लीनियर प्रोग्रामिंग एंड प्रोबेबिलिटी। इसको और अच्छे से आप ऐसे समझ सकते हो, मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट एक टाइप के हो गए, फिर तीसरा चौथा ये एक टाइप का हो गया, फिर कॉन्टिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी और एओडी ये एक टाइप के हो गए। ये इंटीग्रेशन के टॉपिक्स आ गए, फिर बाद में ये अपना थ्री डी ज्योमेट्री और वेक्टर वाले आ गए, और लास्ट में वही अलग-अलग एल्जेब्रा के टॉपिक्स आ गए। ठीक है दोस्तों, तो आई होप इससे आप, आपको समझ में आया होगा कि अब हम कैसे क्लास ट्वेल्व का कोर्स कवर करेंगे। आई होप सभी बच्चों को इससे फ़ायदा होगा। जो जो बच्चे कमेंट कर रहे हैं क्लास ट्वेल्व के पूरे इंडिया में जो भी मेरी लैंग्वेज समझ सकते हैं, उन सभी बच्चों को मैं फ़ायदा देने की कोशिश करूँगा। So stay tuned, thank you very much.